बिहार में पूर्वे उपमुक्य मंत्री सुसील कुमार मोदी ने महा गटबंदन पर तगड़ा तंज कसा है उन्होंने कहा कि नितीज कुमार मुझे पर दयान ने दिखाए पहले अपनी कुर्सी बचाए नितीज कुमार की कुर्सी कभी भी जा सकती है चुकि लालू परसाद की पार्ठी ने पहले ही अपनी सरकार बनाने की रणनीती तयार कर रखी है राज़त की सरकार बनाने में महज दो चार विदाईकों की उन्हें जरूरत है साथी सुसील कुमार मोदी ने कहा कि गटबंदन भाजबा ने नहीं तोड़ा बलकि खुद नितीज कुमार ने तोड़ा है और वे लालू राबडी की आवास पर साना गत हो गए है बता दे कि तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाने के लिए राज़त ने पूरा परपंच राचा है विदानसभा में राज़त की अध्यक्स है राज़त के पास पहले से अन्य दलो को मिला कर 115 विदायक है विदानसभा अध्यक से जब चाहे राज़त को शदन में बहुमत दिला सकते है बहुमत के लिए 122 विदायकों की जरूरत है बहुती जल्द बिहार में नया मुख्यमंत्री देखनी को मिल सकता है उन्होंने कहा कि राज़नीति घटना क्रम से इसपश्ट है कि तेजस्पी को मुख्यमंत्री की कुरसी पर बिठाने के लिए लालू परसाद ने पूरा खेल खेला है आपका इस खबर पर क्या कहना है जरूर बताए धन्यवाद